ये परमसवभाग्या की बात है कि आज भगवान वालमीकी जी की जयंती है एक ऐसे महापूरस जिसने सर्व समाज को एक राश्ता दिखाने का परदान मंतरी आदनिया नरेंदर मोदी जी यहां सब्त ग्रहन में आ रहे हैं आज भगवान वालमीकी जी महाराज की जयंती है मुझे अवसर मिला है भगवान वालमीकी जी के चरणों में सी सनवाने का और उन महापूरसों से प्रेणा लेकर के हमारा हरियान परदेश आगे बड़े आज मैं सभी प्रदेश वासियों को देश वासियों को भगवान वालमीकी जी महाराज की जयंती की बहुत-बहुत बधाई और शुब कामनाएं देशा है जब से भारतिया जनता पार्टी की सरकार हरियाना में बनी है सभी महापुर्सों की जनतियों को राज़ास सर के उपर मनाने का अवसर गौरव अगर मिला है तो भारतिया जनता पार्टी की सरकार के अंदर मिला है सभी महापुर्स हमारे लिए आदरनिया है और उनकी जो शिक्षाएं हैं, उनकी शिक्षाओं को आगे बढ़ाने का दाईतव, ये हमारी सरकार का है, समाज को जो वो एक मार्ग दे करके गए, एक दर्सन दे करके गए, उस मार्ग को आगे बढ़ाने का, और उस मार्ग को उपर चलने का कारिया है, वो हम करेंगे, मैं कितने लोग शबत ले रहे हैं आपको सारा कुछ अभी थोड़ी देर में पता चल जाएगा अभी आपको सभी पता चल जाएगा कुछ देर का ही समय है और उस समय के बाद सब्सक्राइन समर होगा नई सरकार का गठन हर्याना परदेश की जनता की अपेक्षाओं के उपर ये डबल इंजन की सरकार आदनीय मोदी जी के साथ मिल करके हर्याना को तीवर गती से आगे बढ़ाने का काम हमारी सरकार करेगी और आज ये पूरे हर्याना परदेश के अंदर जो भी हमारे हर्याना के लोगों ने दो क्रोड असी लाख हो में इस लोग संतर के परव में अपनी आस्था को जिताते हुए हर्याना को ऊपर एक बड़ा विश्वास और मोदी जी के ऊपर एक बड़ा विश्वास किया है ये मोदी जी की नीटियो का परिणाम है मैं हर्याना परदेश के लोगों का बहुत बहुत धन्यावाद आज नतीजे आ जाएंगे आज देखिए क्योंकि वो मैंने जब चुनाव चल रहा था बच्चों के हमारे कमिस्ट ने रिजल्ट त्यार कर दिये थे वो रिजल्ट जारी करने थे प्रम्तु कॉंग्रस पार्टी ने किस परकार से उन बच्चों के साथ खिरपाड़ किया और उन्होंने कमिस्ट चीफ इलेक्षन कमिस्ट के पास जाकर के कोर्ट में जाकर के उसको प्रूक लगवाने का काम वो कॉंग्रस पार्टी ने किया हमने तब कहा था कि हम सब्स लेने से पहले उन बच्चों के वो कमिस्ट जो त्यार किये हैं वो निकालेगा आज उन सब बच्चों के वो रिजल्ट जारी हो जाएंगे चोबीस हजार बच्चे हैं जिनके रिजल्ट त्यार थे क्योंकि ये कमिस्ट की ड्यूटी है इसके उपर राजनिति कोई भी दबाव नहीं है किस अबच्चों को एक ग्रीब परिवार का बच्चा भी बिना पर्ची बिना खर्ची के हर्याना सरकार में नौकरी लग रहा है और इसका एक बड़ा युवाओं के अंदर विश्वास जगा है कि यहीं वो सरकार है जो हमारे विश्वास को कायम रखती है और उसी विश्वास को आगे बढ़ाने का काम हरियाना परदेश के युवाओं पांच साल आपके बास है संकल पत्र जो है वो उसको पूरा करेंगे क्योंकि लगातार जो वादे किये गए थे संकल पत्र के अंदर थोड़ा दिन मिले थे उस समय आपको चोवन दिन मिले थे आप पांच साल मिल रहे हैं पूरे के पूरे संकल पत्तर को जो हमने कहा है जब हमने ये जारी किया था मैंने तभी कहा था हमारा 2014 का संकल पत्तर देख लीजिए हमारा 2019 का संकल पत्तर देख लीजिए हमने हुब हुश को पूरा करने का काम हमारी सरकार ने किया है और ये संकल पत्तर भी हमारी सरकार प्रून रूप से पूरा करेगी और जब जब भी हम इसको पर कोई संकल पत्तर के नीने को पूरा करेंगे आप लोगों से बात को पूरा करेंगे गरहन समरो में NDA के तमाम बड़े नेता और अब पूरे देश के NDA के सासीत राज्यों के मुख्यमंथरी उप्णु मुख्यमंथरी वो सभी इस सब्त गरहन समरो में करेंगे शामील हो रहे हैं और उसके बाद NDA के सभी मुख्यमंतरियों की बैठ भी है जो आप कहते थे कि 24 गंटे दर्वाजे खुले रहेंगे अभी भी खुले रहेंगे अभी भी में तेड़ सो लोगों को सुबह सुबह मिल करके आया हूँ और एक मंजे डलवाने वड़ा काम था वो भी अभी जारी रहेगा मंजे तो डाल दिये थे पहले सब्सक्राइब तो तस्वीर आपकी डीविश्कीन पर देख रहे हैं जब मुख्यमंतुरी नायब सिंह सैनी दरसल और वह कहीं ना कहीं पूजा करके निकले हैं आप देख सकते हैं जी अंके बात दीजे मुख्यमंतुरी से